दोस्तू, साल 1901, शाम के समय जब मशूर अस्ट्रोनमर पर्सिवल लोवल अपने टेलिस्कोप से आउटर स्पेस को अफजर्व कर रहे थे, तो उन्होंने एक बड़ी ही पेंचीदा चीज नोटिस की. उन्होंने ये देखा कि जब बाकी के सभी ग्रह अपने अपने रिस्पेक्टिव ओर्बिट्स में धर्ती के चारो और चक्कर लगाया करते थे, तब उनके पाथ्स में किसी भी तरह का बदलाव नहीं होता था. लेकिन इसी बीच जब उन्होंने अपने टेलिस्कोप के लेंस को उरेनस और नाप्चुन की तरफ शिफ्ट किया, तो उन्होंने नोटिस किया कि ये दोनों ही प्लानेट्स अपनी ओर्बिट की एक स्पेसिफिक लोकेशन पर आकर हलके से डिफलेक्ट हो रहे थे, और अब जब लोवेल ने इसी बदलाव को नोटिस किया, तोनोंने अपने मन में ये धार्णा बना ली कि नैप्चुन के पास भी एक ऐसा ही मैसिव और मिस्टीरियस प्लानेट मौजूद है, जिसकी ग्राविटी इतनी स्ट्रॉंग है कि वो सूरज के एफेक्ट को भी ओवर कर सकता है, और अपनी इसी कालपनिक प्लानेट को उन्होंने नाम दिया प्लानेट एक्स, अब दोस्तों क्या है ये प्लानेट एक्स, वैग्यानिक इससे कभी ढूंड पाए भी जा नहीं, और आखिर इसका मिलना हम इंसानों के लिए सदियो बाद भी इतना जरूरी क्यू आज के इस वीडियो में हम इसी के उपर डिसकस करने वाले हैं, तो हेलो गाईस, मैं हुकाशिक और चलिए खोजते हैं प्लानेट एक्स को दोस्तो अब लोवल के पास अच्छा खासा पैसा मौजूद था, जिस वज़ा से प्लानेट एक्स के बारे में खोजबिन शुरू करने के बाद, उन्होंने एरिजोना में एक अब्जर्वेटरी का निर्मान करवाया, और वहाँ पर उस समय के सबसे बेस्ट टेलिसकोप को इंस्टॉल करवा दिया, अब वो पूरा दिन उसी प्लानेट की खोज करते थे, उनकी दी होई डिस्क्रिप्शन के हिसाब से प्लानेट एक्स का मास धर्ती के मुकाबले 50 गुना से भी जादा होगा, जिस वज़़े से उसकी ग्राविटी इतनी ग्राउंद ब्रेकिंग र और ठक हार कर, जब वो जिन्दगी से भी हारने लगे थे, तभी अचानक 12 नवंबर 1916 के दिन अपनी उसी ऑब्जर्वेटरी में उन्होंने अपनी आखरी सांसे ली, जिसके सम्मान में उनकी लाश को भी वहीं दपन कर दिया गया, हालांकि दोस्तों, उनकी मौत के बाद ये कहानी खत्म नहीं हुई, क्योंकि उनके द्वारा पीछे छोड़ी गई अपार समपत्ती को, बाद में उनके स्टाफ द्वारा प्लैनेट एक्स की रिसर्ज में यूज किया गया, और उनके फंड्स इतने जादा थे, कि 1932 तक उन्हीं के फंड्स के सारे, पूरी रिसर् इर्वेटरी में काम करते वक्त, क्लाइट टॉम बॉग प्लैनेट एक्स के प्रोपोज लोकेशन को अबजर्व कर रहे थे, तब ही उन्हें एक चोटा सा डॉट नजर आया, जिसे जब उन्होंने लेंस के अपर्चर को बढ़ा कर देखा, तब जाकर सबको ये कंफर्म हु प्लैनेट का नाम प्लूटो रखा गया, जिसके पहले दो अक्षर पी एल, पर्सिवल लोवल को डेनोटेड है, अब दोस्तों क्या प्लूटो वाकई में प्लैनेट एक्स था, इसके बारे में चलिए आगे जानते हैं, दरसल जब 1930 में प्लूटो को डिसकवर किया गया था तब किसी को भी उसके साइज और मास के बारे में इतनी जादा नौलिज नहीं थी, जिस वज़ा से सबने यही सोचा कि जिस मैसिव और डिस्टरक्टिव प्लैनेट एक्स के बारे में पर्सिवल लोवल बता रहे थे, वो प्लूटो ही है, और इस बात पर पांच दशकों त करीब दो महिने पुरानी प्लूटो की हाईली मैगनिफाइड इमेजस को फोटोग्राफिक प्लेट्स पर रखकर स्टडी कर रही थी, तब उन्होंने एक स्लाइट इलोंगेशन नोटीस की, जो प्लूटो के चारों और किसी कॉस्मिक बॉडी के होने का संकेत दे रही थी, जिसके बाद जब 1965 से 1978 तक की रिलेटेबल इमेजस को कंपेर किया गया, तो फाइनली 7 जुलाई 1978 के दिन, नासा ने ओफीशली प्लूटो के शैरों मून की कंफर्मिशन दे दी, और यहीं से शुरू हुआ प्लैनेट एक्स का फेज 2, दोस्तों जब शैरों की खोज की गई तो वैज्ञानकों के डेटा में काफी सारी नई वैल्यूज एड हुई, जिसके बाद mathematically यह पता चला कि जिस प्लूटो को सब लोग धरती हिला देने वाली तोप समझ रहे थे, उसी प्लूटो का मास तो पृत्वी के मून लूना का भी 1 by 6 है, यानि टेक्निकली देखा जा फिर धीरे धीरे प्लूटो की किसमत इतनी खराब निकली कि पहले उसका प्लानेट एक्स का दरजा चीनिया गया और फिर उसे सिधा सोलर सिस्टम से ही बाहर निकाल दिया गया, हैस्टेक जस्टिस फॉर प्लूटो, लेकिन दोस्तों, इस मिसकंशेप्शन के दूर होने के बाद वैज्ञानिकों के मन में फिर से वही सवाल आकर खड़ा हो गया, कि आखिर जिस प्लानेट के एक्सिस्टेंस का लोविल दावा कर रहे थे, वो प्लानेट गया कहां? And here comes the phase 3 of our video, कि आखिर वो प्लानेट कहां और कैसे हो सकता है? बेल दूस्तों, आज एक सदी से उपर बीच जाने के बावजूद, अगर हमें वो ग्रह नहीं मिल पाया है, तो इस मिश्टरी को सॉल्व करने के लिए केवल दो ही पॉसिवल केसे हैं, अब पहला तो है लियूमिनोसिटी, और दूसरा है रोगनेज, अब दूस्तों हो सकत है कि वो प्लानेट वाकई में एक्जिस्ट करता हो और हमारे सोलर सिस्टम का हिस्सा भी हो, लेकिन किसी ब्लैक ड्वाफ की तरह वो इतना ज्यादा डार्क हो कि उसकी सर्फिस से रिफलेक्ट होने वाली लाइट की मात्रा नीर टू जीरो होती होगी, जिस वज़ा से कितना ही बड़ा लाइट सोर्स उस पर रौशनी क्यों न डाले, अगर उस पर से कुछ रिफलेक्ट होगा ही नहीं, तो अबजर्वर तक क्या ही डीटेल पहुँच पाएगी, और शायद इसी वज़ा से हो सकता है कि हम अपने किसी टेलिस्कोप में कई बार उसको कैप्चर भी कर चुके हों, लेकिन जस्ट विकॉज वो इतना ज्यादा डार्क है कि उसकी एग्जिस्टेंस का आइडिया हमें किसी भी नॉर्मल फोटोग्राफ से लग ही नहीं पा रहा है, वैसे ये एक लॉजिकल रीजन है कि क्यों हम सोलर सिस्टम में होते हुए भी उसे ढूड नहीं लेकिन दूसरे रीजन के हिसाब से हो सकता है कि प्लानेट एक्स उस समय तो वहाँ पर मौजूद हो जब पर्सिवल लोवल अपने अब्जर्वेशन कर रहे थे, लेकिन वाट इफ उस सर्टन पॉइंट आफ टाइम के बाद वो हमारे सौर मंडल से ही कहीं बाहर चला गया ह वेल कहने का मतलब यह है कि एक possibility ये भी हो सकती है कि वो प्लानेट कोई fix प्लानेट ना होकर एक रोग प्लानेट हो, अब जिन लोगों को नहीं पता उन्हें बता दे कि रोग प्लानेट बेसिकली ऐसे प्लानेट होते हैं जो पूरे युनिवर्स में बिना किसी स्टार के अ वीडियों में बताये था जहां से आज से तक्रीबन लाखों साल पहले किसी एडवांस सभ्यता के लोग सोने की तलाश में यहां धर्ती पर आये थे लेकिन बैबिलोन के मासूम लोगों ने उन्हें भगवान मान लिया था जब ऐसे बहुत से फ्लाइंग स्ट्रक्चर्स हमें जाते वे दिखाया जाता है उसी तरह वाकई वो हाईली सिविलाइज स्पीसीज अपने प्लानेट को किसी स्पेस्शिप की तरह यूज करने की काबियत रखते होंगे आफ्टर ओल टेक्निलोजी इतनी एडवांस होती जा रही है कि आज की समय में किसी भी चीज को असंभव कहना गलत नहीं हो सकता अब यार एलियन में विश्वास करने वाले लोगों को तो बस बहाना चाहिए हर एक चीज को एलियन से जोडने का जिस वज़ा से कई एलियन थिरिस्ट कहते हैं कि लोवल की अब्जर्वेशन के दौरान किसी स्पेस शिप द्वारा रिलीज की जाने वाली इलेक्ट्रोमेगनेटिक फोर्स की वज़ा से जनरेट होने वाली ग्राविटी ने इन दोनों ग्रहों को इसकी जगह से धकेल दिय ज़ा था लेकिन पता नहीं क्यूं हम इस पर यकिन नहीं करते क्योंकि इस नॉर्मल से टर्म को एक्स्लेन करने के बहुत से तरीके हैं अब दोस्तों ऐसा नहीं है कि हमने जुपीटर से ताकतवर ग्रहों को नहीं देखा या ऐसे ग्रह रोग प्लानेट्स नहीं बन सकते, बस हो सकता है कि पर्सीवल की रिसर्च के वक्त ऐसा कोई प्लानेट यूरेनस और नैप्चुन के बीच से ही कुजर रहा होगा, जिस वज पाया क्योंकि सिंपली वो हमारे सौर मंडल से कहीं दूर चला गया होगा, अब दोस्तों प्लानेट एक्स के किसी रोग प्लानेट होने के ज़्यादा चांसेज इसलिए भी है, क्योंकि जब साल 2016 में कॉंस्टेंटीन, बैटिगन और माइकल ब्राउन, एक्स्ट्रीम ट्रा कॉमिट्स और कॉस्मिक ऑबजेक्स के और बाइटल पात में भी कंटिनियूस इर्रेगुलारिटी रिकॉर्ड की गई थी, चो केवल किसी आउटर फोर्स की वज़ा से ही पॉसिबल थी, और इस छोटी सी डीटेल से रोग प्लानेट की पॉसिबिलिटी इसलिए भी बढ़ गई क्योंकि रोग प्लानेट अगर उसी पात को फॉलो करके आगे बढ़ रहा होगा, तो उसने अपना प्रभाव अपने रास्ते में आने वाली हर एक चीज पर दिखाया होगा, और इन आबजेक्स में नोटीस की गई ये और बाइटल इर्रेगुलारिटी इस चीज का गूत है कि इन पर भी वो लक्षन देखे गए थे, जिसका दावा लोवेल ने यूरेनस और नैप्चुन के उपर होने का किया था, वैसे दोस्तों आपके हिसाब से प्लानेट एक्स कोई रोग प्लानेट है, या फिर कोई एलियन का स्पेस्शिप है, या फिर कोई इतना ज वीडियो भी आपको जरूर पसंद आएंगे, जरूर जाकर देखना, दोस्तों नहीं हो, तो इश्राइब को सब्सक्राइब करनेके साथ, नोडिफिकेशन, बेल कोई पर देखना, तक या आप देखको मारे वीडियो सबसे पहले, तब तक लिए बाई, जय हिन्द!